हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SpeedUp Education में। मैं हूं अभिषेक गौतम और आज अब आज हम देखेंगे हमारी आठवीं क्लास है जीके की, और आज हम बात करेंगे भारत की भौगोलिक स्थिति के बारे में। भारत की भौगोलिक स्थिति, उसका विस्तार, कुछ राज्यों के बारे में और जो अक्षांश और देशांतर से रिलेटेड हमारे भारत से रिलेटेड जो क्वेश्चन है उसके बारे में देखेंगे। भारत की जो ये क्लास है कंटिन्यू चलेगी INDIA के बारे में, क्योंकि इसमें हम भौगोलिक स्थिति और इसके वेरियस स्टेट्स और बहुत सारे जो उनके क्या कहते हैं उनकी करेक्टरिस्टिक हैं, उनकी विशेषताएं हैं, उन सब के बारे में जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं पहली क्लास। इसमें हम देखेंगे भौगोलिक स्थिति के बारे में। एक हल्का सा रिकैप दिखा देता हूँ आपको। इससे पहले हम लोगों ने क्या किया था, इससे पहले हमने मानचित्र दिखाया था। इसमें मैंने आपको पहले क्या कहते हैं दिशा निकालना बताया और उसके बाद अक्षांश और देशांतर होती गया उसके बारे में मैंने आपको बताया था कि जो क्षैतिज रेखाएं होती हैं उनको अक्षांश बोला जाता है। इंग्लिश में इनको लॉन्गिट्यूड बोलते हैं और सॉरी लैटिट्यूड बोलते हैं, और क्या कहते हैं देशांतर को इंग्लिश में लॉन्गिट्यूड बोलते हैं। इस इसके बाद मैंने आपको बताया था महाद्वीपों के बारे में, जो कि सात महाद्वीप हैं: एशिया, यूरोप, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी America, Africa, Australia and Antarctica. इसके इसके जो मैप मैप में इनके जो इनकी जो पोजीशंस थी वो भी मैंने आपको डिस्कस की थी। ठीक है, अभी हम बढ़ते हैं आगे। और उसके बाद हमने मैंने आपको बताया था महाद्वीप के बारे में, महाद्वीप के एरिया के बारे में अलग अलग। तो सबसे बड़ा एशिया है, फिर अफ्रीका है, उसके बाद नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, फिर अंटार्कटिका, उसके बाद यूरोप और ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया सबसे कम है एरिया वाइज भी। और दक्षिणी मतलब दक्षिणी गोलार्ध में पाया जाना पाया जाने वाला इकलौता महाद्वीप है जो पूरी तरीके से दक्षिणी महाद्वीप में है। मैंने आपको मैपिंग में बहुत कुछ समझाया था। उसके बाद महासागरों के बारे में मैंने बताया था और महासागरों का ये भी बताया था कि एरिया वाइज कौन सा महासागर कितना बड़ा है, वो मैंने पिछली वीडियो में कवर कर लिया है। आज हम बात करेंगे भारत के बारे में। तो भारत के बारे में अगर हम बात करें तो भारत विषुवत रेखा से उत्तर में स्थित है। मतलब अगर अगर क्या कहते हैं जो वो विषुवत रेखा होती है, विषुवत रेखा पूरी पृथ्वी को दो भागों में बांट देती है। तो विषुवत रेखा से अगर हम बात करें तो भारत कहीं, अगर इसको बांटें तो भारत कहीं यहाँ पे स्थित है। ठीक है, तो इसको इसको आप बोल सकते हैं कि उत्तरी गोलार्ध में भारत है। और अगर वैसे क्वार्टर की बात करें जाए तो उत्तर पूर्वी उत्तर पूर्वी सेक्शन में है। ठीक है, उत्तर पूर्वी गोलार्ध में भारत भारत की जो भौगोलिक स्थिति है वो उत्तर पूर्वी भारत में है, उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है। ठीक है, उसके बाद अगर भौगोलिक भौगोलिक दृष्टि से देखा जाए तो इसका जो मुख्य भाग है, मुख्य मुख्य भूभाग है, INDIA में दो दो तरीके से बात करते हैं हम। एक तो मेनलैंड INDIA की बात की जाती है जो मुख्य भूभाग है, और एक ओवरऑल INDIA जिसमें अंडमान निकोबार, और अगर ये INDIA का पूरा मैप होता है इधर तो इसे इधर अंडमान निकोबार, इधर लक्षद्वीप, तो इनको मिला के जब बात की जाती है तो हम संपूर्ण भारत की बात कर रहे होते हैं। और जब मेन अधिकतर मेन बात होती है जो मेन लाइन INDIA की ही हो रही होती है, जहाँ भौगोलिक स्थिति के बारे में बात करते हैं जब भी, तो मेन लाइन जो INDIA है वो 8.4 से लेके 37.6 उत्तरी अक्षांश, मतलब जो मैप होता है INDIA का, अगर मैप INDIA का इस तरीके का है मैं अभी आपको मैप में भी ये डिस्कस कर दूंगा। तो जो उत्तरी गोलार्ध मतलब क्या कहते हैं उत्तरी अक्षांश, अक्षांश कौन से होते हैं, क्षैतिज रेखाएं होती हैं। तो ये 8.4 से लेके 8.4 से लेके 37.6 मतलब 36.6। अब दशमलव छः का क्या है कि ये डिग्री में होता है, ये मिनट्स होते हैं, जो ये ये लगा हुआ है ऊपर ये मिनट्स में कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो मिनट्स वही उसी हिसाब से कन्वर्ट होते हैं, एक डिग्री साठ मिनट में कन्वर्ट होता है, ठीक है। तो ये कन्वर्जन पे है। फिलहाल फिलहाल आपको इतना याद रखना है कि एट क्या कहते हैं एट पॉइंट फोर से लेकर थर्टी सेवन पॉइंट सिक्स तक मेन लाइन INDIA है। अगर हम अंडमान निकोबार या उनको शामिल कर लेते हैं तो अंडमान निकोबार थोड़ा नीचे तक जाता है, वो आता है अराउंड सिक्स पॉइंट फोर एट के आसपास, ठीक है। वो भी नीचे एक, एक इमेज लगा के मैं आपको उसमें एक्सप्लेन कर दूंगा इस चीज़ को। और अगर देशांतर की बात करी जाए, मतलब जो क्या कहते हैं ऊर्ध्वाधर रेखाएं होती हैं, जो ऐसे लॉन्गिट्यूडनल रेखाएं होती हैं, उनकी बात की जाए तो INDIA 68.7 से लेके 97.25 तक है, ठीक है। इसमें क्या है, अंडमान निकोबार इसी के अंडर आ जाता है, मतलब अरुणाचल प्रदेश का जो विस्तार है वो अंडमान निकोबार से ज़्यादा है, तो अंडमान निकोबार यहीं कहीं बीच में आ जाता है, तो इसलिए इसमें कोई ऐसी मेनलैंड और और फुल लैंड की कोई बात नहीं है, ठीक है। आगे अगर हम बात करें भारत के क्षेत्रफल के बारे में, तो भारत का क्षेत्रफल लगभग बत्तीस लाख सतासी हज़ार ये दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। इतना आपको याद नहीं रखना है, इतना आप, आप याद रख सकते हैं कि बत्तीस पॉइंट आठ इतने लाख वर्ग वर्ग किलोमीटर है, ये आप याद रख सकते हैं, ठीक है। बत्तीस पॉइंट आठ के आसपास, बत्तीस पॉइंट आठ लाख वर्ग किलोमीटर है। इतना ज़्यादा मतलब डीप में नहीं पूछा जाएगा कि एट पॉइंट सेवन है कि एट पॉइंट सिक्स है या एट पॉइंट फाइव है, इतना आपसे डीप में नहीं पूछा जाएगा। बस इतना याद रखिए कि बत्तीस लाख के अराउंड है, और बत्तीस लाख पॉइंट एट अगर याद कर लेंगे तो बहुत अच्छी बात है। इसके बाद अगर बात किया दो हज़ार चार में सुनामी आई थी, तो सबसे पहले हमारे हमारे यहाँ जो इंदिरा पॉइंट था वो सबसे पुराना, सबसे डीप क्या कहते हैं साउथ का पॉइंट माना जाता था, लेकिन 2004 की सुनामी में ये डूब गया है वैसे तो एक तरीके से, लेकिन फिर भी अभी भी जो अप्रोप्रिएट आंसर माना जाता है वो यही माना जाता है, ठीक है। इंदिरा पॉइंट को ही भारत का सबसे क्या कहते हैं सदर्न पॉइंट माना जाता है। और अगर मेनलैंड INDIA की बात की जाए तो मेनलैंड INDIA में कन्याकुमारी, तमिलनाडु का कन्याकुमारी जो है वो मेनलैंड INDIA का सबसे डीपेस्ट पॉइंट, सबसे साउथेस्ट पॉइंट है, ठीक है। और भारत का क्या कहते हैं विस्तार जो है अक्षांशीय देशांतरीय विस्तार लगभग तीस अंश के आसपास है, तो, तो आप देख ही पा रहे होंगे। जैसे कि आप यहाँ से देखिए अड़सठ से लेके लगभग सत्तानवे तक गया है, तो ये अराउंड तीस हो गया, ठीक है। और यहाँ आठ से लेके सैंतीस तक गया है, तो दोनों तरफ तीस तीस अंश, तीस तीस डिग्री तक जा रहा है भारत का जो विस्तार है, ठीक है। इस तरीके से मोटे तौर पे आप ये डाटा याद रखने में आपको आसानी होगी कि अड़सठ अगर आपको एक याद आ गया कि अड़सठ इधर है, इधर गुजरात के पास अगर आपको अड़सठ दिखाई दे रहा है, याद आ गया, तो आप इधर आसानी से याद कर सकते हैं जहां अरुणाचल प्रदेश खत्म हो रहा होगा वहां लगभग अट्ठानवे, अट्ठानवे के आसपास या सत्तानवे के आसपास रहेगा, क्योंकि जो दोनों तरफ विस्तार है इसका लगभग तीस अंश के आसपास, तीस अंश का ही विस्तार, तीस डिग्री का विस्तार है जो दोनों तरफ है।
तो अगर नीचे का आपको याद आता है कि 8 है तो आप आराम से ऊपर ऊपर का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 38 या 37 के आसपास कुछ रहा होगा। तो आपको एग्जैक्ट फिगर अगर नहीं भी याद आया तो ऑप्शंस अगर मैच करते हुए, क्योंकि चार ऑप्शंस का कॉम्बिनेशन है ये, तो अगर आपसे दोनों चारों चीज़ें एक साथ पूछ ली गई हैं तो उसमें अगर आपको ओवरऑल थोड़ा बहुत भी अंदाज़ा रहेगा तो भी आप आंसर करेक्ट कर सकते हैं। लेकिन ये वैल्यू आपको एग्जैक्टली याद होनी चाहिए, क्योंकि ये हमारे भारत का टोटल विस्तार है जो आपको ये एग्जैक्टली याद होना ही चाहिए कि 68.7 और 97.25 और नीचे से मेन लाइन INDIA अगर देखा जाए तो 8.4 से लेकर 37.6 तक है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे और दिखाता हूँ आपको मैप में INDIA का जो पोजीशन है वो कहाँ पर है। तो ये है INDIA की पोजीशन। अगर मैप में देखें हम तो यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हैं कि जो नॉर्थ का सबसे पॉइंट है, सबसे नॉर्थ का जो पॉइंट है आपका 37.6 पे है और सबसे साउथ पॉइंट जो आपका है वो एट, क्या कहते हैं 8.4 पे है। अगर इधर अंडमान निकोबार की बात कर ली जाए तो ये लगभग 6.45 के आसपास दिखाई दे रहा है, 4845 के आसपास। तो ये वैल्यू आपको राउंड फिगर में भी अगर याद है तब भी काफ़ी है, लेकिन ये जो वैल्यू है ये आपको एग्जैक्टली पता होनी चाहिए। अच्छा, एक चीज़ इस स्लाइड में मैं जो भूल गया हूँ वो यहाँ पे अंडमान निकोबार सागर के बीच में, यहाँ से दोनों के बीच में 10 डिग्री चैनल यहाँ से निकलता है, 8 के नीचे 10 डिग्री चैनल निकलता है, जो अंडमान को, ये ऊपर वाला जो है अंडमान है और नीचे वाला जो द्वीप समूह है इसको निकोबार बोला जाता है। ठीक है, तो 10 डिग्री चैनल जो है वो अंडमान और निकोबार को एक दूसरे से क्या कहते हैं अलग करता है। ये क्वेश्चन बन जाता है, बहुत सारे क्वेश्चन क्या कहते हैं एग्जाम से पूछ लिया जाता है, इसलिए मैं यहाँ पे बता दे रहा हूँ। पॉइंट्स में ये मेंशन नहीं है, इसलिए इसको अलग से नोट कर लीजिएगा आप। और इसी मैप में अगर आप एक चीज़ ध्यान से देख पा रहे हो तो ये देखिए कि क्या कहते हैं वेस्ट से ईस्ट या ईस्ट से वेस्ट जो INDIA की लंबाई है वो कितनी है, 2933 किलोमीटर, मतलब 2933 किलोमीटर जो है ये लगभग क्या कहते हैं आपके गुजरात से लेके अरुणाचल प्रदेश तक की अगर विस्तार देखा जाए INDIA का तो ये है। ये आपको एग्जैक्टली डाटा याद रखना है, इसमें कोई राउंड फिगर की बात नहीं, ये आपको एग्जैक्टली डाटा याद रखना पड़ेगा क्योंकि सीधे सीधे पूछ लिया जाता है कहीं कहीं कि उत्तर से पश्चिम की तरफ, उत्तर से क्या कहते हैं दक्षिण की तरफ या पूरब से पश्चिम की तरफ भारत का विस्तार कितना है। तो आपको याद रखना होगा कि 2933 ये है आपका ईस्ट से वेस्ट, मतलब अरुणाचल प्रदेश से गुजरात की तरफ जाएंगे या गुजरात गुजरात से अरुणाचल प्रदेश की तरफ, और बत्तीस बत्तीस चौदह ये आपको ऊपर से नीचे की तरफ, इतना आपको एग्जैक्टली याद रखना है, ये डाटा एग्जैक्टली याद रखना है क्योंकि ये डाटा इस पे क्वेश्चंस ऐसे कोई भी डाउट नहीं आएगा, आपसे बहुत सटीक क्वेश्चन पूछ ले आएंगे। 2955 होगा, 2933 होगा, 2940 होगा, ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो ये डाटा आपको एग्जैक्टली पता होना जरूरी है। और अब बढ़ते हैं और देखते हैं भारत से, जैसे आप सभी को पता होगा कि भारत से क्या कहते हैं हमारे यहाँ कर्क रेखा गुजरती है। ठीक है, तो कर्क रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है वो आपको मैं काउंट कराता हूँ यहाँ पे। वैसे आठ आठ राज्यों से गुजरती है। अब यहाँ पे मैप पे देख लीजिए आप कौन कौन से वो आठ राज्य हैं। पहला है गुजरात, दूसरा राजस्थान, राजस्थान का देखिए ये जो मेवाड़ का नीचे का एरिया है, ये वाला एरिया, ये एरिया मेवाड़ का कहलाया करता है शायद। जो मेवाड़ का नीचे वाला एरिया है ये क्या कहते हैं आता है, इसमें कर्क रेखा के टच में आता है, यहाँ से होकर गुजरती है। उसके बाद मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश तो लगभग पूरा पूरा आधा आधा बट जाता है कर्क रेखा के द्वारा। उसके बाद आपका आएगा छत्तीसगढ़, जो लंबा लंबा है ये छत्तीसगढ़ है। उसके बाद आएगा आपका झारखंड, झारखंड जो यू बिहार और झारखंड एक साइड हुआ करता था, उसके बाद जब बिहार का विभाजन हो गया तो झारखंड एक अलग स्टेट बन गया। उसके बाद आया आपका वेस्ट बंगाल। तो ये हो गया इधर का जो हमारी मेन लाइन INDIA बोली जाती है, ये ये इधर वाला जो पोर्शन है इसके छः छः राज्य इसके हो गए। उसके बाद नॉर्थ ईस्ट का त्रिपुरा और मिजोरम, त्रिपुरा और मिजोरम जो है दो राज्य। त्रिपुरा ये देखिए, त्रिपुरा तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। त्रिपुरा ये है, छोटी सी जो रेड कलर में दिखाई दे रही है आपको, ये त्रिपुरा है और ये मिजोरम है। सबसे लास्ट में जो इधर दिखता है आपको ये मिजोरम है। तो ऐसे करके आठ स्टेट्स हैं जो जिन जिनको कर्क रेखा जिनसे होकर गुजरती है। अच्छा, कर्क रेखा से क्वेश्चन ऐसे भी आ सकते हैं, ये आठ स्टेट तो आपको याद ही रखने हैं कौन कौन से हैं। कर्क रेखा से क्वेश्चन ऐसे भी आ सकते हैं कि आपको चार ऑप्शंस दे दे, जैसे कि उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान और पंजाब, ऐसे दे दिया तो आप आपसे पहला क्वेश्चन तो ये पूछा जा सकता है कि इनमें से किस किस राज्य से होके गुजरती है क्या कहते हैं कर्क रेखा। या आपको ऑप्शन ऐसे दिए जा सकते हैं कि आपको दे दे उत्तर प्रदेश, बिहार, मेघालय और और उड़ीसा, ऐसे चार सटीक से ऑप्शन दे दे आपको और आपसे पूछ दे कि इनमें से ऐसा कौन सा स्टेट है जो कर्क रेखा के नीचे पाया जाता है, मतलब कर्क रेखा से सदर्न तरफ पाया जाता है, दक्षिण की तरफ पाया जाता है। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कौन कौन से स्टेट्स जो हैं वो ऊपर हैं कर्क रेखा से, कौन कौन से स्टेट्स उसके नीचे पड़ते हैं। तो इसके लिए आपको बस बेसिक तरीका एक ही है कि अगर आपको मैप पता है INDIA का, अगर आपको ये मैप आपके दिमाग में है कि कौन सा स्टेट कहाँ पर है, तो आप ये आसानी से देख पाएंगे, आसानी से निकाल पाएंगे। क्योंकि आपको इतना तो पता ही है कि गुजरात और मध्य प्रदेश, राजस्थान, ये पूरी जो लाइन एक बनती है, इस लाइन से होकर गुजर रही है कर्क रेखा। तो इसके नीचे ऊपर के स्टेट्स के बारे में आपको तभी मालूम चलेगा, मालूम होगा जब आपको ये मैप अच्छे से रटा होगा या ये मैप जो है आपके दिमाग में एक तरीके से छपा होगा। किसी भी मैप को याद करने का, देखने का तरीका सबसे अच्छा होता है उसको आप इन पॉइंट से देखना शुरू करें। अगर आप यहाँ से मध्य प्रदेश और इसके बीच के बीच के राज्यों से देखना शुरू कर देंगे तो आपको शायद उतना ही उतनी अच्छी इमेज क्लियर नहीं होगी। आप सब सबसे अच्छी चीज़ होती है उसको आप इन पॉइंट से देखना शुरू करें, या तो आप अरुणाचल प्रदेश से देखना शुरू करें या जम्मू कश्मीर से। बेटर रहता है ऊपर से नीचे की तरफ आप देखना शुरू करें। तो जम्मू कश्मीर आता है, उसके बाद हिमाचल प्रदेश होता है, फिर पंजाब है, हरियाणा है, उत्तर उत्तराखंड है यहाँ पे बीच में, उसके बाद उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, फिर नीचे उतरते चले आएंगे तो आपको गुजरात, मध्य प्रदेश, झारखंड, वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल के बारे में एक खास बात जो आपको याद रखनी है कि वेस्ट बंगाल का एक ऊपर पोर्शन ये देखिए सिलीगुड़ी से होते हुए ये आपके आसाम तक टच होता है, ठीक है। ये लोगों को अधिकतर कन्फ्यूजन होता है कि आसा क्या कहते हैं वेस्ट बंगाल यहाँ कैसे पहुँच गया भूटान के पास। वेस्ट बंगाल वो हमेशा ऐसा इमेजिन करते हैं कि बिहार और झारखंड के बाद जो समुद्र बांग्लादेश से लगता हुआ एरिया है वो वेस्ट बंगाल है। वेस्ट बंगाल बांग्लादेश से लगने वाला एरिया तो है ही, साथ साथ इसका एक पोर्शन है जो ऊपर तक जाता है, ठीक है। इसको मैं आपको लाइव मैप में दिखाता हूँ।
अगर बात बात करें मैप की तो हमारा ये लाइव मैप है जहाँ पे ये पूरी पृथ्वी दिख रही है आपको, और ये भारत, इसके बीच ये हमारी पोजीशन है जहाँ से मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और उसके बाद अगर आप इधर आएंगे तो आपको दिखेगा बिहार और वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल का जो ये एरिया दिखता है ये आपको एरिया लेके जाता है सिलीगुड़ी कॉरिडोर, जो ये बोला जाता है, लगभग पंद्रह से बीस बीस किलोमीटर के आसपास का एक कॉरिडोर है, जिसको चिकन स्नैक भी बोला जाता है इस कॉरिडोर को। तो यहाँ से वेस्ट बंगाल के जो एरिया है पूरा, देखिए यहाँ पर एक, एक लाइन दिख रही होगी आपको, ये लाइन जो दिख रही है, ये लाइन जो है ये इस एरिया को डिफाइन कर रही है कि यहाँ तक वेस्ट बंगाल का एरिया आता है, उसके बाद आसाम शुरू हो जाता है। और अगर बात करें तो ऊपर ऊपर भूटान है और इधर क्या कहते हैं सिक्किम है। तो जो क्या कहते हैं वेस्ट बंगाल का एरिया है वो सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, वो भूटान तक जाता है, आसाम से भी लगता है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी ज़रूरी है। और सिलीगुड़ी का कॉरिडोर जो है, या दार्जिलिंग, दार्जिलिंग जो बहुत इंपॉर्टेंट सिटी है एक क्या कहते हैं जहाँ पे हमारी चाय सबसे ज़्यादा पैदा होती है, चाय के उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है। तो ये दोनों जो पोर्शन है ये क्या कहते हैं ये वेस्ट बंगाल में ही आते हैं, सिलीगुड़ी और दार्जिलिंग। नॉर्मली क्वेश्चन कभी कभार ऐसे ही पूछ दिया जाता है कि सिलीगुड़ी कॉरिडोर किस प्रदेश में पड़ता है, तो सिलीगुड़ी कॉरिडोर हमारे क्या कहते हैं वेस्ट बंगाल में पड़ता है। इसके लिए आपको ये जो ये जो इसकी ये क्या कहते हैं इंपॉर्टेंट लोकेशन है जो चिकन नेक बनाता है वेस्ट बंगाल, ये आपको याद रखना मतलब याद रखना जरूरी है। तो स्टेट्स देखते हुए हमने वेस्ट बंगाल तक देख लिया था। उसके बाद हम देखेंगे तो यहाँ पे झारखंड है, झारखंड के बाद लंबा सा यहाँ पे आपको दिखाई देता है छत्तीसगढ़ है। पहले के टाइम पे मध्य प्रदेश हुआ करता था जो ऐसे आता था पूरा, मध्य प्रदेश काफ़ी लंबा होता था। तो उसके बाद में मध्य प्रदेश का ही मतलब मोस्ट ऑफ the हिस्सा जो मध्य प्रदेश का ही काटा गया, फिर छत्तीसगढ़ बढ़ा उससे। और इधर देखेंगे आपको कोस्ट लाइन के पास उड़ीसा दिखेगा, इन दोनों के पैरेलल में आपको महाराष्ट्र दिख जाएगा, ठीक है। महाराष्ट्र के बीच में यहाँ पे एक छोटी सी क्या कहते हैं कि यूनियन यूनियन टेरिटरी है जिसको दमन द्वीप बोला जाता है। और उसके बाद नीचे आएंगे अगर आप महाराष्ट्र से तो कर्नाटका और महाराष्ट्र के बीच में एक छोटा सा एरिया पड़ता है जो है गोवा, ठीक है। गोवा एक स्टेट है, गोवा यूनियन टेरिटरी नहीं है का अब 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 गोवा एक स्टेट है, पहले एक यूनियन टेरिटरी ही हुआ करता था। उसके बाद आपको उस, उन दोनों के पैरेलल में दिखेगा आंध्र प्रदेश। नीचे आएंगे तो आपको आंध्र प्रदेश, ये पुराना मैप है, आंध्र प्रदेश अब दो दो भागों में बट चुका है, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश दोनों दो भागों में बट चुका है। ये मैप मैंने कर्क रेखा को समझाने के लिए ही लिया था, इसलिए यहाँ पे इसका कोई मतलब नहीं था तेलंगाना और आंध्र प्रदेश का। तो ये पुराना मैप है, तेलंगाना बन चुका है यहाँ पर, अब नया तेलंगाना बन चुका है, दो हज़ार चौदह में बना ये, दो हज़ार चौदह में तेलंगाना का गठन हो गया था। और जो राजधानी थी हैदराबाद आंध्र प्रदेश की, वो मिल गई थी, वो मिल गई अब तेलंगाना को, ठीक है। तो नई राजधानी डेवलप करने के लिए दस साल दिए गए हैं आंध्र प्रदेश को, और वो नई राजधानी बनेगी अमरावती। उसके बाद आप नीचे आएंगे तो कर्नाटका आपको मिलेगा, फिर तमिलनाडु है। यहाँ पर आप छोटी सी एक क्या कहते हैं पांडु पांडुचेरी जो लिखा हुआ है, ये भी एक यूनियन टेरिटरी है, और इसका एक एरिया इधर भी पड़ता है जो केरला के साइड में भी है, ठीक है। ये तीन जगह पे डिस्ट्रीब्यूटेड क्या कहते हैं यूनियन टेरिटरी है। तो इस तरीके से अगर आप मैप को ऊपर से नीचे की तरफ एक बार पूरा अपने आंखों में स्कैन कर लेंगे तो अपने दिल में बसा लेंगे इस मैप को, तो आपको बहुत सारे क्वेश्चंस अपने आप आसानी से हो जाएंगे।
बात करें हमारे मेन लैंड की INDIA के अलग जो बात बात की जाए तो ये हमारा अंडमान निकोबार का द्वीप समूह है। ये पूरा द्वीप समूह इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें बहुत सारे द्वीप हैं छोटे छोटे। और जो नीचे वाला पोर्शन दिख रहा है आपको ये है निकोबार, और यहीं कहीं बीच से निकलती है क्या कहते हैं चैनल, जो टेन डिग्री क्या कहते हैं आपका अक्षांश है वो यहीं से कहीं से निकलता है टेन डिग्री, इसीलिए बोलते हैं टेन डिग्री चैनल कहाँ किसको डिवाइड करता है। और यहाँ पे लक्षद्वीप है। वैसे तो लक्षद्वीप के भी दो पोर्शंस को डिवाइड करता है टेन डिग्री चैनल, लेकिन शायद उतना नहीं आपसे पूछा जाए, लेकिन ये तो आपको याद रखना जरूरी है कि अंडमान निकोबार को अंडमान को आ, क्या कहते हैं निकोबार से जो अलग करने वाला है वो टेन डिग्री चैनल है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। इसके बाद बात करें तो मैंने ये पॉइंट आपको समझा दिया है कि भारत का पूरब से पश्चिम की तरफ विस्तार जो है उनतीस तैंतीस किलोमीटर है, उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है। उनतीस तैंतीस याद करना आसान रहेगा, इसलिए आप इसको याद कर सकते हैं। और जब क्या कहते हैं उत्तर से दक्षिण की तरफ मतलब ऊपर से नीचे की तरफ बत्तीस चौदह, मतलब बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर जो है ऊपर से नीचे की तरफ विस्तार है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। अब इसके बाद बात की जाए अगर तटीय लंबाई की, मतलब भारत का जो ऐसा पोर्शन है जो जिसके पास कोस्टल लाइन है, तटीय तटीय सीमा मतलब कोस्टल लाइन, जो कोस्टल लाइन है वो किन किन राज्यों के पास है और कितनी टोटल कोस्टल लाइन कितनी है INDIA के पास, मेन लाइन INDIA के पास टोटल क्या कहते हैं मेन लाइन INDIA के पास टोटल जो कोस्ट लाइन है वो लगभग इकसठ सौ किलोमीटर के आसपास है, छः हज़ार एक सौ किलोमीटर के आसपास है। और जो अगर बात की जाए लक्षद्वीप और इन सबको अगर जोड़ लिया जाता है तो यह ये ये लंबाई जो है ये लगभग पचहत्तर सौ के आसपास, मतलब सात हज़ार पाँच सौ सोलह के आसपास पहुंच जाती है। तो मेन लाइन INDIA के वो कौन कौन से स्टेट्स हैं जिनके पास कोस्ट लाइन है? सबसे बड़ी कोस्ट लाइन गुजरात की है, ये आपको याद रखना जरूरी है। और उसके बाद आता है आंध्र प्रदेश, फिर आता है तमिलनाडु। ये तीन शुरुआत के आप याद रखिए। बाकी नीचे वालों में थोड़ा सा कन्फ्यूजन भी है, अलग अलग क्या कहते हैं एक्सपर्ट्स जो है अलग अलग तरीके की राय देते हैं इन सब पे। <coughs> लेकिन जो आपको याद करने की ज़रूरत है वो ये है गुजरात की सबसे बड़ी कोस्ट लाइन है और टोटल ऐसे स्टेट्स कितने हैं जो मेन लाइन INDIA में जिनके पास कोस्ट लाइन है, तो ये यहाँ पे लिखे हुए हैं टोटल स्टेट आपके पास जिनके पास कोस्ट लाइन है। तो ये ऐसे नौ राज्य हैं जिनके पास कोस्ट लाइन है। आप इनके नाम देख लीजिए एक बार, गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरला, महाराष्ट्र, उड़ीसा, गोवा, कर्नाटका एंड वेस्ट बंगाल। मैं आपको इनको एक बार मैप पे अच्छे से समझाता हूँ। हमेशा एक किसी भी चीज़ को याद करने का तरीका है, अगर आप मैप विजुलाइज करेंगे, मैप का विजुलाइज क्या कहते हैं, अगर आपके दिमाग में क्लियर कट इमेज है तो आपको आसान कर याद करना काफ़ी आसान हो जाएगा। तो कोस्ट लाइन के स्टार्ट करते हैं हम वेस्ट वाले पोर्शन से। वेस्ट वाले पोर्शन से उठाएं, सबसे बड़ा क्या है? गुजरात। सबसे बड़ी कोस्ट लाइन जो है वो गुजरात की है। सबसे बड़ा राज्य तो नहीं है, लेकिन ये जो इसमें दो ऐसे डिप आते हैं, इसकी वजह से गुजरात की जो कोस्ट लाइन है वो सबसे बड़ी है। गुजरात के बाद यहाँ आपको मिल जाता है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र और कर्नाटका के बीच में गोवा, मैंने आपको पिछली मैप में समझाया था। महाराष्ट्र और कर्नाटका के बीच में गोवा आपको दिखेगा। उसके बाद नीचे अगर आप जाएंगे तो केरला, फिर तमिलनाडु, फिर आंध्र प्रदेश। ये जो आंध्र प्रदेश बटा है तेलंगाना में, तो तेलंगाना का जो क्या कहते हैं कोई भी पोर्शन नहीं आया है कोस्ट लाइन पे, पूरा पूरा आंध्र प्रदेश ही है जिस जो पूरी पूरी कोस्ट लाइन रखता है। फिर उसके बाद आता है उड़ीसा, फिर आता है वेस्ट बंगाल। तो अगर आप काउंट करेंगे इनको तो एक बार आप काउंट कर सकते हैं, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा अधिकतर लोग भूल जाते हैं काउंट करते समय। गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, Andhra Pradesh, Odisha and West Bengal. तो इस तरीके से नौ राज्य हैं मेन लाइन INDIA के जिनके पास कोस्ट लाइन है। अगर बात करें यूनियन टेरिटरीज़ की, तो यूनियन टेरिटरीज़ को अगर हम मिलाना चाहेंगे तो पांडुचेरी आपको पांडुचेरी आपको पता ही है, यहाँ पे पड़ता है, कोस्ट लाइन पे ही है। और इसके बाद यहाँ पे लक्षद्वीप, लक, यहाँ पे लक्षद्वीप है, ये पूरा एक आइलैंड ही है। तो दो आइलैंड हमारे पास टोटल टोटल दो आइलैंड हैं। अगर यूनियन यूनियन टेरिटरीज़ की बात की जाए, वो अलग बात है कि ये खुद में एक लक, क्या कहते हैं आइलैंड्स का समूह है, ये द्वीपों का समूह है, और ये है अंडमान निकोबार। तो इस तरीके से अगर इन दोनों इन तीनों को भी जोड़ दिया जाए तो टोटल ग्यारह स्टेट और यूनियन टेरिटरी मिलके हो जाते हैं, जिनके पास ग्यारह नहीं बारह हो जाते हैं, टोटल बारह यूनियन टेरिटरी और स्टेट हो जाते हैं जिनके पास कोस्ट लाइन है INDIA में, ठीक है। तो इस तरीके से कोस्ट लाइन से रिलेटेड जितने क्वेश्चन हैं वो लगभग आपको इस इतने ही इमेज में आपको क्लियर हो जाते हैं। बढ़ते हैं आगे, देखते हैं भारत की तटीय सीमा। भारत की तटीय सीमा टोटल सीमा अगर काउंट की जाए तो भारत की है लगभग पंद्रह क्या कहते हैं पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर, ठीक है। इसमें हम अफगानिस्तान वाली उस उस रेंज को हम कैलकुलेट करते हैं कि हमारी जो तटीय सीमा है अफगानिस्तान से मिलती है, क्योंकि जो एरिया है डिस्प्यूटेड है और बहुत सारे मैप्स में ये एरिया दिखाई भी नहीं देता है, ये मैं ये एरिया भी नहीं दिखता है। सियाचिन का ये वाला एरिया जो है और लेह लद्दाख का ये वाला सियाचिन वाला ये ये एरिया, और क्या कहते हैं कश्मीर का जो एरिया है, ये भी जो पीओके है, ये पीओके है जिसको पाकिस्तान अपना बोलता है और INDIA अपना बोलता है, तो ये थोड़ा डिस्प्यूटेड एरिया है, इस वजह से कुछ कुछ मैपों में अगर आप देखेंगे तो ये दिखाई नहीं देता है। तो इस तरीके से भारत की कुल जो स्थल सीमा है वो पंद्रह हज़ार दो सौ है। और थोड़ा क्या कहते हैं सरप्राइज़ होता है लोगों को कि अगर हम बात करते हैं कि भारत की सबसे ज़्यादा सीमा जो है वो बांग्लादेश के साथ है, ठीक है। बांग्लादेश एक कोस्ट लाइन है जो लॉन्गेस्ट है, ठीक है। बांग्लादेश के सॉरी कोस्ट लाइन नहीं, बांग्लादेश के साथ जो स्थल सीमा है, स्थल सीमा है वो सबसे ज़्यादा क्या कहते हैं लंबी है भारत की। और अगर बात की जाए भारत के नेबरिंग कंट्रीज़ की, मतलब आ, क्या कहते हैं पड़ोसी पड़ोसी देशों की, तो सबसे पहले इधर से स्टार्ट करते हैं पाकिस्तान। अफ़गानिस्तान को हम अपना पड़ोसी मानते हैं क्योंकि जो वही मैं डिस्प्यूटेड एरिया जो बता रहा था वो डिस्प्यूटेड एरिया के आसपास लगभग 20 किलोमीटर के आसपास शायद एरिया मतलब बाउंड्री है सिर्फ जो अफ़गानिस्तान से कनेक्ट होती है। उसके बाद चाइना, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश से पहले म्यांमार और फिर बांग्लादेश। तो इस तरीके से आप अपने उंगलियों पे भी काउंट कर सकते हैं। ये छः इस का क्या कहते हैं कंट्री हैं, पूरे छः कंट्रीज हैं जो इनसे भारत की जो मेन लैंड बाउंड्री है वो शेयर होती है, ठीक है। पड़ोसियों में हम श्रीलंका को भी गिनते हैं, लेकिन श्रीलंका के साथ कोई भी क्या कहते हैं मेन लैंड या कोई भी कनेक्टिविटी नहीं है, डायरेक्ट कनेक्टिविटी नहीं है। बीच में आ, क्या कहते हैं वो आती है, ए, समुद्र आता है और उस समुद्री क्षेत्र को बोलते हैं गल्फ ऑफ मन्नार, ठीक है। मन्नान और मन्नार दोनों लोग बोल देते हैं अलग अलग तरीके से, आपको याद रखने में आसानी रहेगी, गल्फ ऑफ मन्नान। तो इस तरीके से INDIA और क्या कहते हैं श्रीलंका के बीच में कोई डायरेक्ट कनेक्टिविटी नहीं है। पड़ोसी राज्यों में, पड़ोसी देशों में हम इसको ज़रूर गिनेंगे, लेकिन कनेक्टिविटी के बेसिस पे कोई डायरेक्ट कनेक्टिविटी नहीं हो पाती है इससे हमारी।
बात करें अगर क्षेत्रफल की तो भारत का जो क्षेत्रफल में है, मतलब क्षेत्रफल वाइज क्या कहते हैं, विश्व में जो स्थान है वो सबको पता होगा, सातवां स्थान है। लेकिन इससे पहले हमको ये भी ज़्यादा जानना जरूरी है कि क्या कहते हैं इससे पहले कौन-कौन से राज्य, कौन-कौन से कंट्री आते हैं। तो रसिया का सबसे ज़्यादा बड़ा एरिया है रसिया, जो मैंने मैप साथ में लगाया ताकि आपको रिलेट कर सकूं। अगर आप मैप से रिलेट करेंगे कोई चीज़ें तो आपको आसानी से याद होंगी। तो ये है रसिया, जो आप देख पा रहे होंगे कि एशिया से लेके पूरा यूरोप तक, यहाँ से यूरोप शुरू हो जाता है, ये पोर्शन यूरोप में पड़ता है इसका। तो एशिया से पूरे एशिया से लेके यूरोप तक फैला हुआ है। तो ये है सबसे बड़ा क्या कहते हैं जो एक क्या कंट्री है और एक महान कंट्री है वैसे तो, एक महान क्या कहते हैं देश है, इसको बोलते हैं रसिया, सबसे बड़ा है एरिया में। फिर आता है कनाडा। कनाडा उत्तरी अमेरिका के ऊपर वाला एरिया है, जो उत्तरी अमेरिका का सबसे उत्तरी भाग है वो कनाडा आता है। और ये जो अलास्का है, मैंने बताते समय बताया था आपको, ये अलास्का है, ये यूएसए में, यूएसए का पोर्शन है। अब पहले ये रसिया का पोर्शन हुआ करता था, ठीक है। तो अलास्का और ये जो यूएसए का मेन लैंड है, दोनों को मिला के यूएसए थर्ड नंबर पे आता है। फिर उसके बाद चाइना आता है। चाइना का एरिया आप देख सकते हैं कितना बड़ा एरिया है चाइना का, एक पूरा क्या कहते हैं दोनों तरफ से घिरा हुआ है और इधर पूरा रसिया तक गया हुआ है। तो ये पूरा जो एक एरिया है रेड में दिख रहा है आपको, ये है चाइना। उसके बाद आता है फोर्थ नंबर पे ब्राज़ील, दक्षिणी अफ्रीका, दक्षिणी अमेरिका का, ये दक्षिणी अमेरिका है। दक्षिणी अमेरिका का सबसे बड़ा जो कंट्री है वो है ब्राज़ील। और यहाँ पे इसकी जो मेन लैंग्वेज भी है वो भी ब्राज़ीलियन है और इसकी जो राजधानी है वो भी ब्राज़ीलिया है। तो इसके बारे में जो चीज़ें हैं वो आप आसानी से याद कर सकते हैं। उसके बाद आता है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया एक क्या कहते हैं कॉन्टिनेंट का भी नाम है, जो अलग से आपको दक्षिणी गोलार्ध में मिलता है। तो ये दक्षिणी गोलार्ध में पाया जाने वाला ऑस्ट्रेलिया INDIA से जस्ट ऊपर है। और उसके बाद सेवेंथ नंबर पे आता है, सातवें नंबर पे आता है INDIA. INDIA को आप यहाँ पे देख सकते हैं। और मैंने जैसा बताया था कि बहुत सारे मैपों में आपको ये जो पोर्शन है, ये पीओके वाला पोर्शन INDIA के साथ अटैच नहीं दिखता है। इस मैप में आप जब वर्ल्ड मैप देखेंगे तो इसमें आपको ये अटैच नहीं दिखेगा, क्योंकि ये एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, शायद ये पाकिस्तान और INDIA दोनों में नहीं दिखाई जाएगी, ठीक है। इसके बाद आता है, ये चीज़ें आप लास्ट के तीन ये भी याद रख लीजिए। नॉर्मली लोगों को ऊपर के साथ याद होते हैं, नीचे के नहीं याद होते हैं। तो कम से कम अर्जेंटीना आपको पता होना चाहिए कि INDIA के जस्ट बाद जो आता है वो अर्जेंटीना है। INDIA के जस्ट बाद अर्जेंटीना। अर्जेंटीना क्या है? ये ब्राज़ील और अर्जेंटीना दोनों ही दो ही अकेले सबसे बड़े क्या कहते हैं कंट्री हैं साउथ अमेरिका के। जो मैंने मैप समझाते समय भी बताया था कि इन दोनों के बीच में राइवलरी रहती है, मतलब उतने अच्छे रिलेशनशिप इनके नहीं हैं जितने अच्छे होने चाहिए एक पड़ोसी देश के नाते। एक कॉन्टिनेंट में सबसे बड़े दो देश हैं, लेकिन इन दोनों के बीच में कन्फ्लिक्ट्स चलते रहते हैं। अर्जेंटीना वही देश है जहाँ के मेस्सी हैं, मेस्सी को आप लोग जानते होंगे। उसके बाद आता है कजाकिस्तान। कजाकिस्तान यहाँ रसिया और INDIA के बीच में जो ये छोटे छोटे कंट्री हैं, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, इन सब के ऊपर एक पूरा फैलाव लेते हुए कजाकिस्तान है। ये काफ़ी बड़ा कंट्री है, ये भी एशिया का ही है। तो ये देख लीजिए बड़े राज्य कंट्रियों में चार जो हैं वो एशिया में आते हैं, ठीक है। दो हैं, तीन, तीन जो हैं ये आपके उत्तरी, उत्तरी, दो, उत्तरी अमेरिका में दो आते हैं, कनाडा और यूएसए, और उसके बाद दक्षिणी अमेरिका के दो हैं।
और फिर ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका क्या कहते हैं, एक इकलौता एक कंट्री जो बड़े दस में अपनी जगह बनाता है, वो भी दसवें नंबर पे, वो है सूडान। ठीक है, सूडान जो है ये दसवें नंबर पे आता है। तो उतना आपसे नहीं पूछा जाएगा दसवें नंबर तक, आपको याद रखना है ऊपर के साथ INDIA तक सात और सातवें के बाद आपको अर्जेंटीना आपको याद रखना है। ठीक है, अर्जेंटीना एटलीस्ट आपको याद रखना है। और लोकेशंस मैं आपको इसलिए साथ में बताता जाऊँगा, ये आपके एक ब्रॉड इमेज क्लियर करेंगी, आपकी बड़ी एक जो इमेज बनती है ना किसी चीज़ को जानने की, वो इमेज आपकी क्लियर होती जाएगी। जब आप, आप ये इमेज ये सिर्फ इसी पेपर के लिए नहीं पढ़ रहे होंगे, इसके आगे आप तैयारी करेंगे तो ये सब चीज़ें आपको उसके बाद भी यूज़ में आएंगी जो आप मैप में सीखेंगे। जैसे जितनी बार मैं आपको मैप बताता हूँ उतनी बार आपको बताता हूँ कि ये ऑस्ट्रेलिया है जो अलग से क्या कहते हैं साउथ वाले पोर्शन में, साउदर्न हेमिस्फीयर में पूरा पूरा आता है, जो वे ऑस्ट्रेलिया अकेला महाद्वीप है। ये अफ्रीका है जिसको विषुवत रेखा काटती है, दक्षिण अमेरिका है जिसको विषुवत रेखा काटती है। दक्षिण अमेरिका के बड़े बड़े जो कंट्री हैं वो ये दोनों हैं, इनके बीच में राइवलरी चलती है। यहाँ पे ग्यारह कंट्री हैं। तो ये जब चीज़ें मैं मैप दिखाता हूँ उनके साथ साथ बोलता जाता हूँ, ये सब चीज़ें आपको आगे जब आप कहीं और प्रिपरेशन करेंगे ना किसी और बड़े एग्जाम के लिए, तब भी आपको यूज़ होंगी। मैप जो दिमाग में बैठता है बहुत लंबे टाइम के लिए बैठेगा। और ये अफ्रीका है जिसमें छोटे छोटे कंट्रीज़ में बटा हुआ है, ये सबसे ज़्यादा छोटे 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 कंट्रीज़ में बटा हुआ है, ये है यूरोप। यूरोप कॉन्टिनेंट जो है बहुत छोटे छोटे कंट्रीज में बटा हुआ है, इसीलिए कुछ जो कुछ मानने वाले हैं तो उनको यूरोप और एशिया को यूरेशिया बोलते हैं, वो एक ही में काउंट करते हैं, यूरोप को अलग काउंट नहीं करते हैं। तो ये सब बातें मैप की हैं जो आप जैसे जैसे वीडियो देखते आएंगे वैसे वैसे सीखते जाएंगे। चलते चलते वीडियो में आपको ये बता दूँ कि भारत में जो टाइम है, भारत का जो टाइम देखा जाता है, जैसे कि अभी मान लीजिए आठ बज रहे हैं, मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ जो वीडियो, आठ बज रहे हैं, तो ये जो टाइम है ये किस देशांतर रेखा के टाइमलाइन पूरी पूरे वर्ल्ड में टाइम जो देखा जाता है वो देशांतर रेखाओं से देखा जाता है, देशांतर रेखाओं से देखा जाता है। मैं आपको पहले बताया था कि हर एक डिग्री पे, हर एक डिग्री जब चेंज होता है उस पर चार मिनट का अंतर आ जाता है। ठीक है, तो चार मिनट का अंतर आता है हर एक हर एक डिग्री पे। तो इस तरीके से पंद्रह डिग्री जब चेंज हो जाता है तो पंद्रह डिग्री में आपके एक घंटे का अंतर आ जाता है, लगभग एक आवर का घंटा अंतर आ जाता है। तो अगर आप उस तरीके से रिलेट करें तो INDIA का जो विस्तार है वो तीस डिग्री के बीच में है। तो इस तरीके से यह है कि गुजरात का जो लास्ट पॉइंट है, कच्छ का एरिया मान लीजिए जो लास्ट पॉइंट है, और अरुणाचल प्रदेश का जो लास्ट पॉइंट है, इन दोनों के बीच में लगभग दो घंटे का अंतर होने वाला है। ये चीज़ आप सब एक साथ रिलेट कर लेंगे तब भी आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी। ठीक है, कि मैंने जब पहले बताया था कि तीस डिग्री का पूरा विस्तार जो INDIA का है तीस डिग्री के बीच में है, तो तीस डिग्री के बीच में होने की वजह से गुजरात से अरुणाचल प्रदेश के बीच जो अंतर आएगा वो दो घंटे का होगा। अब वो बात करते हैं उस मीन लाइन के बारे में, उस लाइन के बारे में जहाँ से हमारा INDIA में टाइम देखा जाता है, तो वो है हमारी 82.5 ईस्ट एल्टीट्यूड लॉन्गिट्यूड सॉरी।
ईस्ट लॉन्गिट्यूड जो है, ईस्ट देशांतर है 82.5 पूर्व देशांतर रेखा जो भारत में मानक क्या कहते हैं यमोत्तर माना जाता है। ठीक है, अब ये हिंदी का टर्म है, इसको एग्जैक्टली आप उतना ना याद रखें तब भी चलेगा। आपको इतना पता होना चाहिए कि कौन सी देशांतर रेखा है जिससे भारत में टाइम देखा जाता है, जो भारत में टाइम के लिए स्टैंडर्ड है। तो भारत में इस टाइम के टाइम का जो स्टैंडर्ड है आईएसटी जिसको बोला जाता है, तो वो जो है वो है 82.5 ईस्ट। ये आपको याद करना जरूरी है। ठीक है, तो इस तरीके से भारत की भौगोलिक स्थिति का डिस्कशन के बारे में इतना ही देखते हैं। और भारत का जो ये, ये, इस, ये है कंटिन्यू रहेंगी, वीडियो का सीरीज जो है कंटिन्यू रहेगा, आगे हम और भारत के बारे में देखेंगे अभी। तो इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारा साथ देने के लिए, यहाँ तक मोटिवेट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका एक बार फिर से धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।